नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Pdaku पर। आज के इस video में हम डिस्कस करेंगे संविधान के अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंतिम तक और देखिए महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो विद फैक्ट और डिटेल के साथ सभी प्रश्न कराए हैं हमने, और जो महिलाओं से संबंधित, जो samvidhan sabha में महिलाओं से संबंधित जितने भी फैक्ट हैं वो इस वीडियो में आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। samvidhan sabha में महिलाओं की संख्या पंद्रह थी। एक फैक्ट है कि samvidhan sabha में कितनी, अगर क्वेश्चन बनता है कि samvidhan sabha में कितनी महिलाएँ थीं, तो इनकी संख्या पंद्रह थी। नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान के प्रथम अधिवेशन में लीग, लीग मतलब मुस्लिम लीग के प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधि जो थे वो शामिल नहीं हुए। अतः samvidhan sabha की प्रथम बैठक में कुल दो सौ सात सदस्य उपस्थित हुए थे। उनमें से पंद्रह महिलाएँ जो स-, जो samvidhan sabha में जो पंद्रह महिलाएँ शामिल थीं, उनकी जो मैं एक पूरी तरह से ये सारणी बनाई है मैंने, देखिए कहाँ कहाँ का वो प्रतिनिधित्व किया उन्होंने और कौन-कौन महिलाएँ थीं, और इनका अभी वीडियो के आगे आप देखेंगे इनसे संबंधित सभी फैक्ट। सुचेता कृपलानी जिन्होंने उत्तर प्रदेश का प्रतिनिधित्व किया था, और दूसरी महिला थी विजय लक्ष्मी पंडित जिन्होंने उत्तर प्रदेश का प्रतिनिधित्व किया था, और पूर्णिमा बनर्जी इन्होंने भी उत्तर प्रदेश का किया था, और कमला चौधरी और बेगम इजायज रसूल भी उत्तर प्रदेश का इन्होंने प्रतिनिधित्व किया था। राजकुमारी अमृता कौर मध्य प्रांत से संबंधित थी और सरोजनी नायडू बिहार से संबंधित थी। ये सुचेता कृपलानी, विजय लक्ष्मी पंडित और राजकुमारी अमृता कौर और ये सरोजनी नायडू जो बिहार से संबंधित थी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है samvidhan sabha में। और भारतीय इतिहास के जीके से भी इनके बहुत से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं अगली जो आठवें नंबर की थी आठ सदस्य हंसा मेहता, और वो मुंबई से प्रतिनिधित्व उन्होंने किया था samvidhan sabha में। और फिर जी दुर्गाबाई जो कि मद्रास का जिन्होंने प्रतिनिधित्व किया था। दक्षानी वेलायुधन जो मद्रास से संबंधित थी। अम्मी स्वामीनाथन ये भी मद्रास से संबंधित थी। मालती चौधरी उड़ीसा से संबंधित थी और रेणुका राय पश्चिम बंगाल से संबंधित थी। लीला राय पश्चिम बंगाल से थी और एनी मस्करीन जो ट्रावनकोर से संबंधित थी। तो ये पूरी सारणी है जिसकी आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं इनसे संबंधित प्रश्न और रिवीजन भी हो जाएगा आपका। और देखिए प्रश्न नंबर पहला देखिए, samvidhan sabha की किस महिला सदस्य ने बिहार का प्रतिनिधित्व किया था? क्वेश्चन है कि samvidhan sabha की किस महिला सदस्य ने बिहार का प्रतिनिधित्व किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा मालती चौधरी। क्वेश्चन ये जो ऑप्शन दिए गए हैं, मालती चौधरी, हंसा मेहता, सरोजनी नायडू और रेणुका राय। तो आप पहले देख चुके हैं कि सरोजनी नायडू जो थी उन्होंने samvidhan sabha में बिहार का प्रतिनिधित्व किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं। आप क्वेश्चन नंबर दूसरा देखें, इससे पहले सरोजनी नायडू से कुछ संबंधित फैक्ट हैं जो बहुत ही ज़रूरी हैं और बहुत ही उपयोगी हैं। शानदार ये मास्टर वीडियो है, अंत तक जरूर देखिएगा। सरोजनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थीं तथा ये आज़ाद भारत की पहली महिला राज्यपाल व उत्तर प्रदेश की पहली राज्यपाल थीं। इन्हें स्वर कोकिला के उपनाम से भी जाना जाता है। एक फैक्ट है कि ये इंग्लिश की बहुत ही अच्छी पोएट भी थीं और प्रथम अध्यक्ष भी थीं और इन्हें स्वर कोकिला के नाम से जाना जाता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से samvidhan sabha के सदस्य कौन है? मतलब निम्नलिखित में से samvidhan sabha की सदस्य कौन है? सुचेता कृपलानी, रानी रामपाल, लीला सेठ या अनामिका राय। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है कि जो samvidhan sabha में इनमें से कौन सी सदस्य थी। तो रानी रामपाल सदस्य नहीं थी, लीला सेठ सदस्य नहीं थी, अनामिका राय ये भी सदस्य नहीं थी। तो आंसर सही हो जाएगा दूसरा का question number A, Sucheta Kripalani, जो कि samvidhan sabha की सदस्य थी। इनके बारे में ये फैक्ट दिए हैं कुछ नीचे देख लेते हैं। सुचेता कृपलानी उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री थीं। बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है कि उत्तर प्रदेश की अगर पूछा जाए, क्वेश्चन बनता है कि उत्तर प्रदेश की प्रथम या पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी, तो आंसर हो जाएगा सुचेता कृपलानी। साथ ही वो भारत के किसी भी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थीं। वह भारतीय कांग्रेस की महासचिव भी रहीं तथा आज़ादी के संघर्ष के दौरान उन्होंने अंडरग्राउंड वॉलंटियर फोर्स का गठन किया था। अगर क्वेश्चन बनता है कि अंडरग्राउंड वॉलंटियर फोर्स का गठन किसने किया था, तो आंसर हो जाएगा सुचेता कृपलानी ने। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला। अगर आपको ये महत्वपूर्ण फैक्ट अच्छे लगे तो आप इसकी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और वीडियो के अंतिम तक बने रहिए। बहुत ही शानदार प्रश्न आपको आगे देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं। राजकुमारी अमृता कौर ने कहाँ का प्रतिनिधित्व किया था? राजकुमारी अमृता कौर ने कहाँ का प्रतिनिधित्व किया था? उत्तर प्रदेश का किया था, बिहार का किया था, मध्य प्रांत का किया था या मद्रास का किया था? तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही हो जाएगा। जो राजकुमारी अमृता कौर थी उन्होंने मध्य प्रांत का जो प्रतिनिधित्व किया था samvidhan sabha में। चलिए इनसे संबंधित कुछ फैक्ट देख लेते हैं। इन्होंने मध्य प्रांत का प्रतिनिधित्व किया।
क्वेश्चन नंबर चार देखिए, विजय लक्ष्मी पंडित किस सभा की सदस्य थीं? आपके सामने ऑप्शन है विधानसभा की, प्रार्थना सभा की, संविधान सभा की, गांधी सभा की। तो विजय लक्ष्मी पंडित जो थीं वो किस सभा की सदस्य थीं? तो विजय लक्ष्मी पंडित संविधान सभा की सदस्य थीं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा देखते हैं। इससे पहले इनसे संबंधित कुछ फैक्ट देखते हैं। ये ब्रिटिश राज के दौरान किसी कैबिनेट पद पर रहने वाली प्रथम महिला थीं। भारत सरकार अधिनियम 1935 में जो कैबिनेट पद बन हुआ था, जो ब्रिटिश राज के दौरान ये कैबिनेट पद पर रही थी, जो भारतीय प्रथम महिला थी। और ये पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन है विजय लक्ष्मी पंडित जी। वह संयुक्त राष्ट्र महासभा की अध्यक्ष बनने वाली विश्व की प्रथम महिला थी। विश्व की प्रथम, और बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है ये कि वह संयुक्त राष्ट्र महासभा की अध्यक्ष बनने वाली विश्व की प्रथम महिला थी। विश्व के अनेक देशों में भारत के राजनयिक पद के रूप में कार्य किया तथा वो उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ चौंसठ तक महाराष्ट्र की गवर्नर भी रही हैं। ये बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है कि विजय लक्ष्मी पंडित जो महाराष्ट्र की गवर्नर भी रही हैं और संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष थीं और महासचिव भी रही हैं। हंसा मेहता ने, क्वेश्चन नंबर पाँच है, हंसा मेहता ने संविधान सभा में कहाँ का नेतृत्व किया था? जो हंसा मेहता थी इन्होंने संविधान सभा में कहाँ का नेतृत्व किया था? गुजरात का, पंजाब का, मद्रास का, मुंबई का। चार ऑप्शन है आपके सामने। वैसे हंसा मेहता गुजरात की थी, लेकिन तब गुजरात और मुंबई एक था, तो इन्होंने मुंबई का नेतृत्व किया था। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी, इन्होंने मुंबई का नेतृत्व किया था संविधान सभा में। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखें। इससे पहले हंसा मेहता से जुड़े महत्वपूर्ण फैक्ट देख लेते हैं। हंसा मेहता का जन्म गुजरात के सूरत में हुआ था। हंसा मेहता बड़ौदा विश्वविद्यालय की वाइस चांसलर वाइस चांसलर यानी कि कुलपति के रूप में शिक्षा जगत में नाम कमाया। ये भारत की पहली महिला वाइस चांसलर कुलपति थीं। अगर क्वेश्चन बनता है कि पहली महिला वाइस चांसलर कौन थी, भारत की पहली महिला वाइस चांसलर कौन थी, तो आंसर हो जाएगा हंसा मेहता। बहुत ही महत्वपूर्ण था ये फैक्ट। हंसा मेहता प्रथम वाइस चांसलर थी, कुलपति भारत की। क्वेश्चन नंबर छठवां देखते हैं देखते हैं। एनी मस्करीन नी ने संविधान सभा में कहाँ का नेतृत्व किया था? एनी मस्करीनी थी जिन्होंने संविधान सभा में कहाँ का नेतृत्व किया। तो ऑप्शन है ट्रावनकोर का, पश्चिम बंगाल का, उड़ीसा का या मद्रास का। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा बिल्कुल, ट्रावनकोर का। जो एनी मस्करीन थी इन्होंने संविधान सभा में ट्रावनकोर का प्रतिनिधित्व किया था। चलिए क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, सातवां।
उड़ीसा से किस महिला ने samvidhan sabha का प्रतिनिधित्व किया था? उड़ीसा से किस महिला ने samvidhan sabha का प्रतिनिधित्व किया था? तो ऑप्शन है आपके सामने लीला राय, लीला सेठ, रेणुका राय या मालती चौधरी। तो उड़ीसा से किस महिला samvidhan sabha का प्रतिनिधित्व किया था? samvidhan sabha में किस महिला ने प्रतिनिधित्व किया था? तो वो थी Malati Chaudhary. Option number D बिल्कुल सही हो जाएगा। मालती चौधरी ने उड़ीसा से samvidhan sabha का प्रतिनिधित्व किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां, मद्रास से संबंधित सभा का प्रतिनिधित्व करने वाली महिला, जो मद्रास से संबंधित सभा का प्रतिनिधित्व करने वाली महिला थी, जी दुर्गाबाई, दक्षानी वेलायुधन, अम्मू स्वामीनाथन, उपयुक्त सभी। मद्रास से samvidhan sabha का प्रतिनिधित्व करने वाली महिलाएं कौन थी? तो ये उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, क्योंकि दुर्गाबाई ये भी मद्रास से samvidhan sabha से संबंधित थी, दक्षानी वेलायुधन भी थी और अम्मू स्वामीनाथन भी थी। तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। चलिए आज के video में बस इतना ही। अगर हमारे सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि अभी ये नया चैनल है। और देखते रहिए Pdaku। जय हिंद, जय भारत। Thank you.